और उसके बाद HELLP syndrome की बात करें तो देखिए HELLP syndrome में preeclampsia with thrombotic microangiopathy of liver, तो इसमें प्रीक्लेम्सिया के साथ साथ thrombotic microangiopathy of the liver देखने को मिलेगा। और इसके ये देखिए फीचर क्या होंगे, सबसे ज़्यादा कॉमन इसमें हीमोलिसिस होगी और elevated liver enzyme, liver enzyme elevate हो जाएंगे, वो भी दो टाइम से ज़्यादा है नॉर्मल की कंडीशन से, तो वही है मोर देन और equal to two times than normal. और लो प्लेटलेट्स, ठीक है, तो लो प्लेटलेट्स देखिए एक लाख से कम होगा तो उसको हम लो प्लेटलेट कंसिडर करते हैं। तो एच से हो गया हीमोलिसिस और ई एल से हो गया एलिवेटेड लीवर एंजाइम और एल पी से हो गया लो प्लेटलेट काउंट। तो ये इसके क्लिनिकल फीचर हैं। और may occur in absence of hypertension and proteinuria, तो hypertension और प्रोटीन्यूरिया के एब्सेंस में भी ऐसा हो सकता है। यानी पता क्या चला कि प्रीक्लेम्सिया अगर ना हो तब भी HELLP syndrome डेवलप हो सकता है, लेकिन ये सिर्फ पंद्रह परसेंट केसेस में ऐसा होता है। मोस्टली एटी फाइव परसेंट केसेस में ये प्रीक्लेम्सिया की वजह से होता है, ठीक है। और ब्लड सीमियर शोज सिस्टोसाइट्स, तो ब्लड सीमियर में हमको सिस्टोसाइट्स देखने को मिलेंगे। और can lead to hepato subcapsular hematomas, तो हिपैटो सब कैप्सुलर हिमेटोमास देखने को मिलेंगे, यानी रेप्चर होगा और उसकी वजह से क्या होगा, सीवियर हाइपोटेंशन जनरेट होगा, ठीक है, सब इस सब कैप्सुलर हिमेटोमास की वजह से। एंड डीआईसी, तो डीआईसी देखने को मिलेगा। डीआईसी क्यों देखने को मिलेगा? Due to release of tissue factor from injured placenta, तो इंजर्ड प्लासेंटा से टिश्यू फैक्टर रिलीज होगा, उसी वजह से डीआईसी देखने को मिलेगा। तो कौन कौन से फैक्टर रिलीज होंगे हम यहाँ पे बात कर ही चुके हैं। देखिए ये है, इसकी वजह से देखिए वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन होगा, उसकी वजह से थ्रोम्बोक्सिन ए टू रिलीज हो बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से एडिमा होगा इंटरस्टिशियल टिश्यू में और हीमो कंसंट्रेशन देखने को मिलेगा। और जब हीमो कंसंट्रेशन होगा उस, उसी वजह से प्लेटलेट एक्टिवेशन और प्लेटलेट एग्रीगेशन होगा, तो डीआईसी सिंड्रोम देखने को मिलेगा, ठीक है। तो वही यहाँ पे है। और ट्रीटमेंट इसकी है इमीडिएट डिलीवरी, तो किसी भी सूरत में इमीडिएट डिलीवरी कराना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे बात कर चुके हैं इक्लेम्सिया और HELLP syndrome की, कि यहाँ पे इमीडिएट डिलीवरी कराना पड़ेगा। और प्री एक्लेम्सिया में अगर ट्वेंटी एट वीक से पहले की कंडीशन है तब भी इमीडिएट डिलीवरी कराना है, या थर्टी फोर वीक के बाद की कंडीशन है तब भी इमीडिएट डिलीवरी कराना है। और अगर इसके बीच की कंडीशन है यानी ट्वेंटी एट से थर्टी फोर के बीच की कंडीशन, तो यहाँ पे कॉर्टिकोस्टेरॉइड दिया जाएगा और मेजॉरिटी ऑफ कंडीशन में कॉर्टिकोस्टेरॉइड दे के फ़ौरन डिलीवरी करा दी जाती है। लेकिन चार कंडीशन ऐसी हैं जिसमें कॉर्टिकोस्टेरॉइड दे के फोर्टी एट आवर का वेट करना पड़ता है, उसके बाद ही हम डिलीवरी करा सकते हैं। वो चारों कंडीशन हम यहाँ पे बता चुके, दोबारा हम रिपीट करने वाले नहीं हैं। तो हमने शुरू में यहाँ पे बात किया था कि एसीओजी की जो क्लासिफिकेशन है फोर कैटेगरी वो, तो देखिए प्री एक्लेम्सिया हम बात कर चुके हैं कि प्री एक्लेम्सिया ये कंडीशन है कि अगर बीपी वन फोर्टी अपॉन नाइन्टी से ज़्यादा हो रहा है, साथ साथ एंड ऑर्गन डैमेज या प्रोटीन्यूरिया देखने को मिल रहा है, तब ऐसा होगा। और गेस्टेशनल हाइपरटेंशन, तो गेस्टेशनल हाइपरटेंशन की हम बात कर चुके कि इसमें ये चीज़ प्रेजेंट होगी और ये दोनों प्रोटीन्यूरिया और एंड ऑर्गन डैमेज नहीं देखने को मिलेगा। और क्रोनिक हाइपरटेंशन इन pregnancy की भी हम बात कर चुके कि 20 वीक से पहले अगर हाइपरटेंशन प्रेजेंट हो रहा है तो उसको क्रोनिक हाइपरटेंशन इन pregnancy बोलते हैं। और ये क्रोनिक हाइपरटेंशन इन pregnancy ये डिलीवरी के 12 हफ्ते बाद तक भी नॉर्मल नहीं होता है, 12 हफ्ते के आगे चला जाता है। और chronic hypertension with superimposed preeclampsia, तो ये क्रोनिक हाइपरटेंशन यानी 20 वीक से पहले ही हाइपरटेंशन देखने को मिलेगा, तो क्रोनिक हाइपरटेंशन, और 20 वीक के बाद इसमें प्रीक्लेम्सिया भी जनरेट हो जाएगा, तो इसी को हम बोलते हैं chronic hypertension with superimposed preeclampsia. तो ये चारों कैटेगरी हमने यहाँ पे देख लिया। तो इस तरीके से हमारा ये पूरा टॉपिक हाइपरटेंशन इन pregnancy बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कंप्लीट हुआ। और इसमें हमने गेस्टेशनल हाइपरटेंशन, प्रीक्लेम्सिया, एक्लेम्सिया, HELLP syndrome सबकी बात कर ली और एसीओजी क्लासिफिके और एसीओजी क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग हमने चारों कैटेगरी की बात कर ली और इसमें हमने पैथोफिजियो की भी बात कर ली सबके, और ट्रीटमेंट की भी हमने बात कर ली और प्रेगनेंसी का टर्मिनेशन कब कराना है वो सारा हमने यहाँ पे देख लिया।